नमस्कार दोस्तों, बच्चे कैसे हैं आप सभी लोग? चैट बॉक्स में बताइए, आवाज आ रही है सभी लोगों को? ऑडियो वीडियो ऑल क्लियर है? सब कुछ ठीक है? ऑल गुड, ऑल वेल? देखिए आज का जो बच्चे हमारा सेशन है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट का, पहले तो मैं आपको ये बता दूँ this is going to be the last session, the very last session. और इस सेशन के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं हमारा चैप्टर नंबर 8। चैप्टर नंबर 8 जो है हमारे स्टैट्यूट का, वो बात करता है बच्चे एक्शनेबल क्लेम्स की। देखो हमने हर तरीके की प्रॉपर्टी का ट्रांसफर समझा टीपीए के अंदर, स्टार्टिंग विद दी सेक्शन 5, जब से हमने ट्रांसफर के कॉन्सेप्ट को जाना है, ओवर टाइम हमने काफी सर्कमस्टांसेस, काफी सिचुएशंस को समझा जहाँ पे प्रॉपर्टी का ट्रांसफर हो रहा था, मतलब प्रॉपर्टी कन्वे हो रही थी from one person to the another. But ये जो चैप्टर नंबर 8 है ये अपने आप में एक यूनिक चैप्टर है, and that is the reason that I have chosen कि इसको अलग से एक पूरे सेशन में हम लोग कवर करेंगे। इसमें देखो पहले ये इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए समझना that what is actionable claim, पहले उसको समझेंगे, कॉन्सेप्ट को जानेंगे, and once we are done with that उसके बाद हम लोग देखेंगे कि उसके ट्रांसफर के बारे में what are the rules and what are the regulations. इसकी चर्चा बच्चे शुरू होगी सेक्शन 3 से। सेक्शन 3 में डेफिनेशन दी हुई है, ऑब्वियसली हम लोग वहीं से शुरुआत करेंगे। उसके बाद एक बार डेफिनेशन देखने के बाद will come to section 130। 130 से लेके 137 तक की कहानी है। सुनने में लग रहा है कि बड़ी कहानी है, वैसे बहुत छोटी सी कहानी है, बहुत सिंपल से पॉइंट है जो आपको आसानी से समझ में आ जाएँगे। बस ये शर्त है कि आप अपना थोड़ा सा दिमाग खुला रखें, थोड़ा प्रैक्टिकली सोचें, तो कुछ भी कठिन नहीं है समझने के लिए। It is, it is all very easy to understand. ठीक है, तो शुरुआत करने जा रहा हूँ बच्चे एक्शनेबल क्लेम के कॉन्सेप्ट के साथ। देखो अगर आपको एक्शनेबल क्लेम का कॉन्सेप्ट समझना है तो सबसे पहले तो आपको टीपीए के अंदर दी गई डेफिनेशन को ही पढ़ना पड़ेगा। तो आप सभी लोग अपने स्टैट्यूट को बच्चे खोल लो और उसमें जो सेक्शन 3 है हमारे डेफिनेशन वाला जो पार्ट है उसको निकालो और उस पे you will find it at 1 2 3 4 fifth number जो डेफिनेशन है वो एक्शनेबल क्लेम की ही है। और देखना मैं रीड आउट कर रहा हूँ, बहुत सिंपल सी बात है। Actionable claim means a claim to any debt, claim to any debt, debt मतलब उधार।
Other than a debt secured by mortgage of immovable property. Immovable property के मॉर्टगेज को छोड़ के जो डेट आया है वो होना चाहिए। अभी समझाऊँगा क्या है वो। या फिर बाय हाइपोथिकेशन और प्लेज ऑफ मूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, और to any beneficial interest in movable property not in possession. तो कहने का मतलब actionable claim can be a debt and it can be a beneficial interest also. पर बेनिफिशियल इंटरेस्ट होना चाहिए एक मूवेबल प्रॉपर्टी में जो आपके पोजेशन में नहीं होनी चाहिए, चाहे वो एक्चुअल हो चाहे कंस्ट्रक्टिव हो, जिसको भी सिविल कोर्ट जो है वो रिकॉग्नाइज करें। और ये जो आपका बेनिफिशियल इंटरेस्ट है या फिर ये जो आपका डेट है, ये बच्चे टोटल आपके चार नेचर का हो सकता है। ये इंपॉर्टेंट है समझना। It can be existent, accruing, conditional, contingent, ठीक है। ये चार नेचर के आपका, अ, डेट और, अ, इंटरेस्ट हो सकता है। अब देखो ये तो बच्चे डेफिनेशन है, मैं समझ पा रहा हूँ कि आप में आपको कुछ नहीं समझ में आया होगा, जो भी मैंने पढ़ा you did not get the gist of it, पर बड़ा सिंपल सा है। बस देखो कि मैं कैसे फ्रेमिंग कर रहा हूँ और आपको भी बच्चे एग्जाम के अंदर एग्जैक्टली ऐसे ही करनी होगी, तो मेरे साथ करके एक बार प्रैक्टिस भी कर लो। देखो जब भी हम बच्चे एक्शनेबल क्लेम इस शब्द को डिफाइन करेंगे, उसको कुछ स्टेजेस में डिफाइन करना पड़ता है। सबसे पहला उसको समझते हैं, actionable claim is a debt. Debt मतलब उधार, पर हर एक डेट एक्शनेबल क्लेम नहीं होता बच्चे। डेट वो वाला डेट जो दो कैटेगरी का नहीं होना चाहिए, मतलब दो कैटेगरी का अगर डेट है तो वो एक्शनेबल क्लेम नहीं होगा। कौन सी वो दो कैटेगरी है जिनका नहीं होना चाहिए? पहली जिसका नहीं होना चाहिए, ध्यान से देखना, कंफ्यूज मत होना, एक ऐसा डेट जो मॉर्टगेज के आधार पर है, जो मॉर्टगेज के बेसिस पे आया है इमूवेबल प्रॉपर्टी की। तो किसी व्यक्ति ने इमूवेबल प्रॉपर्टी को मॉर्टगेज पर रखा था, याद है हमने सेक्शन 58 के अंदर पढ़ा था। तो वो जो डेट जिसने लिया मॉर्टगेज रख के इमूवेबल प्रॉपर्टी को, that will not be called a actionable claim, ठीक है। तो any debt secured by mortgaging a immovable property is not actionable claim, वो एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन में नहीं गिरती है। पहली, पहली रिक्वायरमेंट। दूसरी रिक्वायरमेंट, ये जो डेट है ये सिक्योर नहीं होना चाहिए, अगेन नहीं होना चाहिए हाइपोथिकेशन या फिर प्लेज, किसका? मूवेबल प्रॉपर्टी का।
मूवेबल प्रॉपर्टी का। तो अगर कोई भी डेट आपको मिला है किसी मूवेबल प्रॉपर्टी को प्लेज करने पर, मतलब गिरवी रखने पर, again that will not be a debt जो एक्शनेबल क्लेम कहलाएगा। तो एक्शनेबल क्लेम हर वो डेट है जो इन दो कैटेगरीज में नहीं गिरता है। ऐसे समझना चाहो तो ऐसे समझ लो। अगर इन दो कैटेगरीज की सिनेरियो है then it is not a actionable claim, क्योंकि सिंपल सी बात है, अगर वो मॉर्टगेज है तो वो मॉर्टगेज है, और अगर वो प्लेज है तो वो प्लेज है। ठीक है, तो डेट जहाँ तक जो पहली कैटेगरी है एक्शनेबल क्लेम की डेट वाली, उसमें ये दो इंक्लूड नहीं होते, mortgage of immovable property, hypothecation या फिर pledge of movable property. Pledge का मतलब गिरवी रखना, हाइपोथिकेशन का मतलब गिरवी रखना। ठीक है, दूसरी कैटेगरी जो एक्शनेबल क्लेम में गिरती है, ये इंटरेस्टिंग है, इसको बड़ा ध्यान से देखना, ये आपके लिए थोड़ी सी नई होगी। ये है beneficial interest. Beneficial interest, beneficial interest भी एक प्रकार का एक्शनेबल क्लेम हो सकता है, पर इसके लिए भी कंडीशन है। ये जो बेनिफिशियल इंटरेस्ट है ये मूवेबल प्रॉपर्टी में होना चाहिए। ठीक है, ध्यान से देखना, मूवेबल प्रॉपर्टी में होना चाहिए, पर ये शर्त है कि जो मूवेबल प्रॉपर्टी है वो पोजेशन में नहीं होनी चाहिए। किसके पोजेशन में नहीं होनी चाहिए? जो क्लेम कर रहा है, जो कह रहा है कि मेरे फेवर में एक्शनेबल क्लेम है। अगर मूवेबल प्रॉपर्टी जिसके ऊपर वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट क्लेम कर रहा है, अगर वो उसी व्यक्ति के पोजेशन में है, then it is not a actionable claim. Actionable claim कब बनेगा? कि वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट तो है मूवेबल प्रॉपर्टी पे, पर वो मूवेबल प्रॉपर्टी पोजेशन में नहीं है। अब ये बेनिफिशियल इंटरेस्ट क्या होता है बच्चे? Beneficial interest can be any category of interest. मैंने बताया था ना कि जब आप प्रॉपर्टी के ओनर होते हो तो आपके पास एक बंडल ऑफ राइट्स होते हैं, रादर बंडल ऑफ इंटरेस्ट होते हैं किसी भी प्रॉपर्टी के ऊपर। उनमें से कोई भी इंटरेस्ट किसी पर्टिकुलर पर्सन के पास है मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर जो उसके पोजेशन में नहीं है, that is the beneficial interest that we are talking about. तो अगर हम डेफिनेशन तक ही स्टिक करें तो these are the two categories, two varieties of actionable claims. पहली डेट, दूसरी बेनिफिशियल इंटरेस्ट। डेट है तो मॉर्टगेज नहीं होनी चाहिए इमूवेबल प्रॉपर्टी की, और, अ, प्लेज नहीं होना चाहिए मूवेबल प्रॉपर्टी का। और अगर बेनिफिशियल इंटरेस्ट है मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर, then the movable property should not be in the possession. अगर ये दो रिक्वायरमेंट्स आप दो कंडीशंस सेटिस्फाई कर पाते हो तो वो डेट हो चाहे बेनिफिशियल इंटरेस्ट हो, वो आपका एक्शनेबल क्लेम कहलाया जा सकता है। ठीक है, और तीसरी और आखिरी रिक्वायरमेंट है कि कोर्ट का रिकॉग्निशन।
अब ये बच्चे एक फॉर्मेलिटी है, इसमें आपको कुछ करना नहीं है एज ए पार्टी, ये तो कोर्ट रिकॉग्नाइज करता ही है कि कोर्ट रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि आपके फेवर में आ, क्या नाम है, बेनिफिट दिया जा सकता है, आपको रिलीफ दिया जा सकता है, कोर्ट ऐसा रिकॉग्नाइज करे। बट एज I said ये बिल्कुल फॉर्मेलिटी है, इसमें इतना कुछ आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो एक्शनेबल क्लेम्स हैं, चाहे वो इस कैटेगरी का हो चाहे इस कैटेगरी का हो, ये टोटल बच्चे चार टाइप्स के हो सकते हैं। ध्यान से देखना, depending on their nature four categories के हो सकते हैं। पहला, ये जो आपका एक्शनेबल क्लेम होता है वो एग्जिस्टेंट हो सकता है। दूसरा, ये आपका जो एक्शनेबल क्लेम है वो एक्यूरिंग नेचर का हो सकता है, एक्यूरिंग नेचर का भी समझाऊंगा। तीसरा, आपका ये जो एक्शनेबल क्लेम है ये कंडीशनल हो सकता है, लिखते चलना बच्चे साथ के साथ। और चौथा, ये जो आपका एक्शनेबल क्लेम है ये कंटिंजेंट हो सकता है। ये चार चार स्टेजेस में हो सकता है आपका एक्शनेबल क्लेम। आपका एक्शनेबल क्लेम एग्जिस्टेंट तब होता है अगर वो डेट है तो ड्यू डेट जो थी उधार चुकाने की वो आ चुकी है, आपसे किसी ने उधार लिया था और जिस समय तक के लिए लिया था वो समय पूरा हो गया है, तो हम बोलेंगे कि आपके फेवर में एक्शनेबल क्लेम है उस डेट के बारे में जो एग्जिस्टेंट नेचर का है, मतलब आपको इंतजार करने की जरूरत नहीं है, you are ready to go. In the same manner अगर डेट की कहानी नहीं है, बेनिफिशियल इंटरेस्ट की कहानी है, तो उसमें भी वो जो बेनिफिशियल इंटरेस्ट है वो प्रेजेंट नेचर का है, मतलब अभी आज आपके पास उस मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, ऐसा नहीं है कि कल होगा या परसों होगा या परसों था, अभी है इन प्रेजेंट। तो हम बोलते हैं कि आपका जो एक्शनेबल क्लेम है एग्जिस्टेंट नेचर का। एग्जिस्टेंट का मतलब when you have the right over that debt और over that beneficial interest in present, अभी इन प्रेजेंट। इसी का बच्चे कॉन्ट्राडिक्टरी होता है एक्यूरिंग। यहां पे जो आपका राइट है ओवर that date और ओवर that beneficial interest वो अभी प्रेजेंट में एग्जिस्ट नहीं करता बट फ्यूचर में करेगा। ये सर्टेनिटी है, ये चांस नहीं है, ये चांस नहीं है कि कर हो सकता है करे, हो सकता है नहीं करे, करेगा ही करेगा बट फ्यूचर में करेगा, अभी नहीं है। तो पैसा मानो लिया गया था मेरे से दो साल के लिए, पर अभी डेढ़ साल ही हुआ है, तो ये मेरे, मेरे एक्शनेबल क्लेम है डेट के ऊपर मेरा, बट वो एक्यूरिंग नेचर का है। वो एक्यूर कब होगा? जब दो साल पूरे हो जाएंगे, मतलब फ्यूचर में। सेम मेरा किसी प्रॉपर्टी के ऊपर बेनिफिशियल इंटरेस्ट है, पर वो अभी नहीं है एट प्रेजेंट, मैं उसको क्लेम नहीं कर सकता। मेरे फेवर में जो राइट एस्टेब्लिश होगा वो एक महीने बाद होगा, पंद्रह दिन के बाद होगा, तो वो एक्यूरिंग नेचर होगा, ये पक्का है, ठीक है, पर वो होगा कुछ टाइम पीरियड के बाद। किसी व्यक्ति ने मेरे को कोई प्रॉपर्टी दी थी और बोला था कि 2022 के बाद तुम ले लेना, अभी 2021 का ही नवंबर का महीना चल रहा है, तो होगा, that will happen but after two months, ठीक है। तो एक्यूरिंग नेचर का फ्यूचर में इंपैक्ट में आएगा। तो ये दोनों भाई भाई हैं, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं। एग्जिस्टेंट का मतलब होता है एक्शनेबल क्लेम जब आपका प्रेजेंट राइट होता है over that actionable claim. Accruing का मतलब होता है आपके पास प्रेजेंट राइट नहीं है but in future you will have that right, ठीक है। तीसरे नंबर पे ये तीसरे और चौथे जो हैं ये भी भाई भाई हैं, कंडीशनल और कंटिंजेंट। कंडीशनल का मतलब क्या है, यहाँ पर आपका जो एक्शनेबल क्लेम है वो डिपेंड करता है किसी कंडीशन पे। मानो आपके फेवर में किसी डेट के ऊपर राइट है, पर आपका जो राइट है over that debt, that is dependent on a condition. कोई कंडीशन है, जैसे वो जो पैसा है उधारी वाला वो मेरे को वापस मिलेगा अगर मैं कुछ करता हूँ तो। ये जो है ये कहलाती है परिस्थिति कौन सी, कंडीशनल डेट वाली। कंडीशनल डेट, डेट है पर वो कंडीशनल है। जब मैं उस कंडीशन को पूरा करूँगा, in only in that circumstance I will be able to claim it. जब तक वो कंडीशन पूरी नहीं होती वो कंडीशनल रहेगा, और जैसे ही वो कंडीशन पूरी हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, वो क्या बन जाएगा, एग्जिस्टेंट प्रेजेंट में। जैसे ही मैं उस काम को कर लूँगा, मेरे फेवर में बेनिफिशियल इंटरेस्ट है किसी मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर, but I need to do something for it. जैसे ही मैं उसको कर लूँगा, जब तक मैं नहीं करता तब तक वो कंडीशनल बनी रहेगी, I can not claim it as of right. और जैसे ही मैं उसको पूरा कर लूँगा वो एग्जिस्टेंट बन जाएगी और मैं उसको क्लेम कर पाऊँगा, राइट। क्लेम करने के लिए बच्चे एग्जिस्टेंट होना जरूरी है। ये सारी स्थितियाँ ऐसी, यहाँ पे आपको वेट करना पड़ रहा है, यहाँ पे आपको कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी। इन दी एंड एक्यूरी भी जब हो जाती है, जब वो समय आ जाता है तो भी ये भी एग्जिस्टेंट ही बन जाती है। आप कोर्ट तभी जाते हो जब आपका जो एक्शनेबल क्लेम है वो एग्जिस्टेंट नेचर का होता है, when you have the right in present, ठीक है। तो कोई भी कंडीशनल डेट है या कंडीशनल, uh, अक्यूरिंग ऑफ बेनिफिट है, तो इन that circumstance आपको वो कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी, तो आपका वो कंडीशनल एक्शनेबल क्लेम है। आखिरी है कंटिंजेंट। कंटिंजेंट का मतलब होता है कि आपके फेवर में वो डेट वेस्ट होगा या नहीं, या फिर वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट वेस्ट होगा या नहीं, वो किसी कंटिंजेंसी पे डिपेंड करता है। कंटिंजेंसी का मतलब होता है एक ऐसी परिस्थिति, एक ऐसा इवेंट जो हो भी सकता है, जो नहीं भी हो सकता। और सबसे अच्छी बात क्या है, वो चीज आपके कंट्रोल में नहीं है।
तो अगर मानो आपके फेवर में कोई डेट है पर बोला गया है कि ये आपको मिलेगा अगर ऐसा हुआ तो, अगर ये चीज हुई तो, ये आपको करनी नहीं है। कंडीशनल और कंटिंजेंट में यही फर्क है। कंटिंजेंट में आपको कुछ नहीं करना है, आपकी किस्मत का खेल है, आपको बस बैठ के इंतजार करना है उस चीज के होने का। कंडीशनल में it is the positive action that you need to do. Contingent में you need to just wait उस चीज के होने या ना होने का, डिपेंडिंग कि वो पॉजिटिव कंटिजेंसी या नेगेटिव कंटिजेंसी है। ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम कंटिंजेंट एक्शनेबल क्लेम। अगेन जैसे ही वो कंटिजेंसी होगी तो क्या होगा, it will convert itself into an existent actionable claim. पर जो भी नेचर है, अभी एग्जिस्टेंट नहीं बने, अभी एक्यूरिंग ही है, कंडीशनल ही है, कंटिंजेंट ही है, पर अभी भी ये एक्शनेबल क्लेम ही कहलाते हैं। बस इनके आगे प्रीफिक्स लग जाता है कि मैं एक्यूरिंग नेचर का हूं, मैं कंडीशनल नेचर का हूं, मैं कंटिंजेंट है, सारे एक्शनेबल क्लेम। पर वो in the real sense enforceable कब बन पाएँगे, जब वो एग्जिस्टेंट नेचर के हो जाएँगे। तो ये टोटल चार कैटेगरीज में हो सकते हैं किसी में भी एक्शनेबल क्लेम। ठीक है, तो मैंने आपको क्या पढ़ाया एक बार रिवाइज करा दे रहा हूं बच्चे। एक्शनेबल क्लेम बच्चे दो प्रकार के हो सकते हैं, it may be over a debt और it may be over a beneficial interest. अगर वो डेट है, it should not come out of a mortgage जो इमूवेबल प्रॉपर्टी की है, और it should not come out of a pledge of movable property. अगर वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट है मूवेबल प्रॉपर्टी के बारे में, तो मूवेबल प्रॉपर्टी के पोजेशन नहीं होना चाहिए आपके पास। और आखिरी में कोर्ट की रिकॉग्निशन की जरूरत है कि ग्राउंड्स है कि आपको रिलीफ दिया जा सकता है। And these are the four varieties जिसमें कोई भी एक्शनेबल क्लेम कभी भी हो सकता है, existent, accruing, conditional and contingent. ठीक है, so these are the four, uh, situations जो आपको, uh, एक्शनेबल क्लेम में समझनी होती हैं। अब मुझे जल्दी से बताओ आप सभी लोग, क्या एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन समझ में आई है? जो भी बातें मैंने अभी तक आपको बताई हैं क्लियर हैं सभी लोगों को? क्योंकि अब आगे जो भी कुछ आएगा that would be based on this definition only. Are you all clear अभी तक? ठीक है, चलो अब शुरू करते हैं एक्शनेबल क्लेम की ट्रांसफर की बात से कि एक्शनेबल क्लेम क्या है वो हमने समझ लिया। अब उसका ट्रांसफर क्या कैसे होता है वो हमको बच्चे चैप्टर नंबर आठ बताता है। चैप्टर नंबर एट जो लास्ट चैप्टर है हमारे टीपीए का। देखो section 130, transfer of actionable claim, ध्यान से देखना, जो एक्शनेबल क्लेम का ट्रांसफर है वो उस बाकी के सारे ट्रांसफर से यूनिक है। यूनिक क्यों है? उसकी दो वजह हैं। पहली वजह यह है कि एक्शनेबल क्लेम के ट्रांसफर के लिए कंसिडरेशन का होना जरूरी नहीं है।
मतलब कोई भी ट्रांजैक्शन जो एक्शनेबल क्लेम के बारे में है उसमें कंसिडरेशन हो भी सकती है या फिर नहीं भी हो सकती। कंसिडरेशन का मतलब समझते हो ना, that the person who is transferring is getting something in return, कि उसको वापस कुछ मिल रहा है, ऐसा जरूरी नहीं है। तो it is something like gift. Gift में तो वैसे ही एसेंशियल प्रीरिक्विजिट हो जाता है कि मिलना ही नहीं चाहिए, अगर मिल गया तो गिफ्ट नहीं है। यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे कंसिडरेशन हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। तो ये सेल और गिफ्ट के बीच की सिचुएशन है। सेल में कंसिडरेशन का होना कंपलसरी है और गिफ्ट में ना होना कंपलसरी है। ये मिडिल में, इसमें हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है, होना भी जरूरी नहीं है, ना होना भी जरूरी नहीं है। तो सबसे पहला यूनिक फीचर तो एक्शनेबल क्लेम के ट्रांसफर के बारे में यही है कि the transfer can be with और विदाउट कंसिडरेशन। दूसरी बात, एक्शनेबल क्लेम का ट्रांसफर हमेशा हमेशा एक लिखित दस्तावेज के आधार पर ही हो सकता है। हमेशा, कभी भी ओरल ट्रांसफर नहीं हो सकता एक्शनेबल क्लेम का, it is just not possible. हमेशा एक इंस्ट्रूमेंट राइटिंग में होना चाहिए, उसी के थ्रू इसका ट्रांसफर हो सकेगा। और उस इंस्ट्रूमेंट पे जो राइटिंग है उस पे हस्ताक्षर भी होने चाहिए। किस व्यक्ति के, ध्यान से देखना, रिक्वायरमेंट किस व्यक्ति की है, उस व्यक्ति की जो ट्रांसफर कर रहा है। जो व्यक्ति एक्शनेबल क्लेम को ट्रांसफर कर रहा है उसके हस्ताक्षर भी होने चाहिए या फिर उसके एजेंट के। एजेंट के तो आप अपने आप इंप्लाई कर लिया करो। तो क्या मतलब, सबसे पहली बात कि एक्शनेबल क्लेम के ट्रांसफर के लिए आपको कंसिडरेशन हो या ना हो, दोनों बराबर हैं। दस्तावेज हमेशा राइटिंग में होना चाहिए और उस पर ट्रांसफरर या उसके एजेंट के हस्ताक्षर होने चाहिए। ठीक है, एक बार अगर ये तीनों रिक्वायरमेंट्स सेटिस्फाई हो जाती हैं तो हम मान लेते हैं कि ट्रांसफर जो है वो पूरा हो गया है। और ट्रांसफर पूरे होने का आशय क्या है, इसका मतलब क्या है कि जो भी राइट्स और रेमेडीज उस एक्शनेबल क्लेम के रिलेशन में उस ट्रांसफरर के पास थी, वो सारी राइट्स और रेमेडीज हमारे ट्रांसफरी के पास पहुँच जाती है। यही होता है किसी भी ट्रांसफर में, क्या होता है, ट्रांसफरर से वो चीज छीन के, उसके ऊपर अधिकार छीन के ट्रांसफरी के पास पहुँच जाते हैं। यहाँ पे भी यही होता है कि उस एक्शनेबल क्लेम के ऊपर, चाहे वो डेट हो चाहे वो इंटरेस्ट हो, जो भी राइट्स एंड रेमेडीज हैं वो सब ट्रांसफरी की हो जाती है। पर सबसे महत्वपूर्ण बात, यहाँ पे इस ट्रांसलेट इस ट्रांजैक्शन की वैलिडिटी के लिए नोटिस का होना ज़रूरी नहीं है। अब ये नोटिस की रिक्वायरमेंट को आपको समझना पड़ेगा ध्यान से, क्योंकि अगला सेक्शन भी नोटिस के ही बारे में है। कहने का मतलब है नोटिस हो तो भी चलेगा, much like consideration only. Notice हो तो भी चलेगा, नोटिस नहीं हो तो भी चलेगा। पर इंपॉर्टेंट ये है नोटिस किसको? नोटिस जाता है बच्चे डेटर को, डेटर को। अब यहाँ पे आपके ऊपर से चीजें जाने लगेंगी अगर मैं आपको समझाऊँगा नहीं कि हो क्या रहा है। देखो बच्चे, जो एक्शनेबल क्लेम है, चाहे वो डेट हो चाहे वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट हो, बच्चे इसके अंदर दो पार्टीज तो होंगी ना। एक बंदा वो होगा जिसके फेवर में ये डेट होगा, जिसके फेवर में ये बेनिफिशियल इंटरेस्ट होगा, जिसको पैसा मिलना होगा, जिसको प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट मिलना होगा, और एक बंदा ऐसा होगा जिसके खिलाफ वो होगा, जिसको पैसा चुकाना होगा, जिसको वो बेनिफिशियल इंटरेस्ट देना होगा। हमेशा कोई भी एक्शनेबल क्लेम हो, ये दो लोग तो कोएग्जिस्ट करेंगे ही, जिसके फेवर में है, जिसके खिलाफ है। अब ये जो एक्शनेबल क्लेम है इस डेट के बारे में, इस बेनिफिशियल इंटरेस्ट के बारे में, अब इसी का ट्रांसफर हो रहा है। अब ये व्यक्ति अपना ये जो उसका इंटरेस्ट है, अपना ये जो राइट है अगेंस्ट दिस पर्सन, वो उसको ट्रांसफर कर रहा है किसी दूसरे व्यक्ति को, मानो इस व्यक्ति को। कह रहा है कि मेरा एक्शनेबल क्लेम तुम ले लो विद और विदाउट कंसिडरेशन, मेरा बेनिफिशियल इंटरेस्ट तुम ले लो। तो अभी जो हमने रिक्वायरमेंट पढ़ी सेक्शन 130 के अंदर, वो इन दोनों के बीच की थी। इन दोनों के संबंध में ये हमारा ट्रांसफरर है और ये हमारा ट्रांसफरी है। तो ये बात तो समझ में आ गई कि कंसिडरेशन हो ना हो, राइटिंग में होना चाहिए, इसके हस्ताक्षर चाहिए। पर नोटिस वाली बात है इस बंदे के रिलेशन में, क्योंकि बच्चे ये जो अधिकार है, जो एक्शनेबल क्लेम है, जो ट्रांसफर हो रहा है इस व्यक्ति से इस व्यक्ति पर, वो एनफोर्सिएबल तो इसी व्यक्ति के खिलाफ है ना। अरे डेट चुकवाओगे तो पैसा तो इसी से लोगे, बेनिफिशियल इंटरेस्ट क्लेम करोगे तो इसी से करोगे, कल को इसका एक्शनेबल क्लेम हो जाएगा। जो हम बोल रहे हैं कि ट्रांसफर के बाद सारी राइट्स और जो भी आपके रेमेडीज हैं वो इस व्यक्ति पे पहुँच गए, तो वो कहाँ जाएगा अपने राइट्स एंड रेमेडीज को एक्सरसाइज करना? इसी व्यक्ति पे तो आएगा, इसी से तो कहेगा उधार चुकाओ, इसी से तो कहेगा बेनिफिशियल इंटरेस्ट। तो।
तो इसका भी तो रोल है। तो इसी के बारे में बोला गया है कि ये जो ट्रांजैक्शन हो रहा है इन दोनों के बीच में, जिसके थ्रू एक्शनेबल क्लेम इस बंदे से इस बंदे पे जा रहा है, इसमें नोटिस का होना कंपलसरी नहीं है। मतलब इस व्यक्ति को बताया जाना जरूरी नहीं है। इसको बताओगे तो बढ़िया है और बताना ही चाहिए वैसे, पर नहीं भी बताओगे तो इसकी वजह से हम ये नहीं कह सकते कि ये ट्रांजैक्शन इनवैलिड है। ये ट्रांजैक्शन वैलिड रहेगा even in the absence of a notice to the debtor. इसको बोलते हैं बच्चे डेटर, खासकर जब हम डेट के पर्सपेक्टिव से एक्शनेबल क्लेम को समझते हैं। डेटर मतलब जो उधार के अंदर है। तो notice to the debtor is not compulsory. 99% cases में दिया जाता है, अभी समझ में आएगा आपको क्यों दिया जाता है, बट ऐसा होना जरूरी नहीं है। जस्ट because notice नहीं था तो इस ट्रांजैक्शन में कोई परेशानी नहीं है। This is what this, uh, section is trying to say. Consideration हो या ना हो, इंस्ट्रूमेंट राइटिंग में होना चाहिए, ट्रांसफर के हस्ताक्षर होने चाहिए। ऐसा होता है तो राइट्स और लायबिलिटीज ट्रांसफर ही पे पहुँच जाती है, फिर चाहे नोटिस हो चाहे ना हो। अब देखना वही नोटिस वाली बात, अगर नोटिस नहीं दिया गया, अगर इस बंदे को नोटिस नहीं दिया गया इस ट्रांजैक्शन के बारे में, तो इसको तो जानकारी नहीं है कि इस बंदे ने एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर कर दिया इसको, इसके जो अधिकार हैं वो इस पे चले गए हैं। तो इस डेट के बारे में, इस एक्शनेबल क्लेम के बारे में ये जो हमारा डेटर है वो कोई भी डीलिंग करेगा उस पे फर्क नहीं पड़ेगा इसके अधिकारों का। कहने का मतलब है अब इसको जानकारी नहीं है, इसको मानो डेट के पाँच हजार रुपए देने थे, इसको लग रहा है कि मुझे पाँच हजार रुपए इसी को देने हैं, पर असली में इसने एक्शनेबल क्लेम, अपना एक्शनेबल क्लेम इसको दे रखा है, असली में उसके पास जाने चाहिए, पर ऐसा कोई नोटिस इसको दिया ही नहीं, उसे सपने तो आ नहीं रहे। तो इसने क्या किया, ये पाँच हजार रुपए उठा के इसके हाथ में दे दिए। अब ये पाँच हजार रुपए लेके भाग गया फॉर एग्जाम्पल। तो इसमें इस बंदे की कोई गलती नहीं है। अब ये इससे फिर से नहीं बोल सकता कि मेरे को भी पाँच हजार रुपए दो, तुमसे किसने बोला था कि उसको दे। ये है नोटिस देने या ना देने का फायदा। नोटिस ना देने से इस ट्रांसफर पे कोई फर्क नहीं पड़ा, एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर हो गया, वो उसके पास पहुँच गए राइट्स, पर आप इसको बाध्य नहीं कर पाओगे। पर वहीं अगर आपने नोटिस सर्व किया होता तो इसको पता चल गया होता, और फिर ये ऐसा करता तो ये बाउंड रहता। पर अगर in the absence of knowledge ये कुछ भी डीलिंग करता है in in regard to the actionable claim, उसके लिए इसे जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। ये जो इतने सारे शब्द लिखे हुए हैं वो इसी बात को कह रहे हैं। ठीक है, फिर देखो सबसेक्शन 2, सबसे बड़ा फायदा एक्शनेबल क्लेम के ट्रांसफर करने का ये है कि एक बार जब एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर हो जाता है हमारे ट्रांसफरी पे, फिर चाहे नोटिस सर्व हुआ हो या ना हुआ, ट्रांसफरी खुद से अपने नाम से केस फाइल कर सकता है इस व्यक्ति के खिलाफ, अपने नाम से। उसे ट्रांसफरर को केस की पार्टी बनाने की जरूरत नहीं है। ये सबसे बड़ा फायदा होता है। तो कल को मानो इसके फेवर में डेट था, इसके फेवर में एक्शनेबल क्लेम है, ये पैसे नहीं चुका रहा, तो ये अपने नाम से केस फाइल कर सकता है, उसे इसकी जरूरत नहीं होगी। वहीं अगर ये मानो इसका कोई एजेंट होता या फिर किसी और पोजीशन में होता तो इसको इसका नाम की जरूरत पड़ती, क्योंकि वो जो राइट्स हैं, वो जो रेमेडीज हैं, वो अब भी इस पे होते हैं। पर जैसा मैंने आपको बताया, 130 के अंदर एक्शनेबल क्लेम को ट्रांसफर करने का मतलब ही यही है कि that all the rights and the remedies of the transferor vest into the transferee, वो सारे ट्रांसफरी के पास पहुँच जाते हैं। तो जो ट्रांसफरर का अधिकार था केस फाइल करने का, वो ट्रांसफरी के पास आ जाता है एब्सोल्युटली। तो मानो पाँच हजार रुपए के उधार की बात थी, इसका अधिकार यहाँ से लेके यहाँ ट्रांसफर हो गया, तो अब डायरेक्टली ये इसके खिलाफ केस फाइल करेगा कि भाई पाँच हजार रुपए दो। ये बताएगा कि फलाने फलाने दिन एक्शनेबल क्लेम मुझे ट्रांसफर कर दिया गया है, अब आपको इतना पैसा मुझे पे करना है जल्दी से जल्दी। डजेंट मैटर उसको नोटिस दिया गया था या नहीं। नोटिस का प्रभाव बस इतना सा है कि अगर उसने ना पता रहते हुए कुछ कर दिया तो उसके लिए लायबल नहीं कर सकते। अगर उसने कुछ भी नहीं किया है तो उसके खिलाफ केस फाइल कर सकते हो आप। ठीक है, बस इसका एक एक्सेप्शन है बच्चे, वो एक्सेप्शन ये है, इसको मैं आगे दोबारा करूँगा कि 130 के अंदर जो भी बातें हमने पढ़ी ना एक्शनेबल क्लेम के ट्रांसफर के बारे में, वो मरीन और फायर पॉलिसी ऑफ इंश्योरेंस पर लागू नहीं होते हैं। जो भी मरीन इंश्योरेंस होते हैं, ये जो शिप वगैरह वॉक वगैरह ये जाते हैं, आप बड़े-बड़े, अ, कंटेनर्स में सामान जाता है, उनके ऊपर जो इंश्योरेंस होता है that is not covered under section 130। Fire policy, fire policy तो आप समझते हो, आग के खिलाफ जो हम इंश्योरेंस लेते हैं किसी भी जगह का किसी भी चीज का हो सकता है, वो भी एक्शनेबल क्लेम के मतलब सेक्शन 130 के अंदर कवर नहीं होगा। है ये actionable claim he, but they are not covered within the, uh, section 130। वो ऐसा क्यों है मैं आपको समझाऊँगा आगे, एक और सेक्शन आएगा।
तो इंश्योरेंस क्यों एक्शनेबल क्लेम, ये आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा। क्या होता है, what is, what is an insurance? Insurance में क्या होता है बच्चे, हम क्या करते हैं, we pay out the premium, और वो किस बात पे डिपेंड करता है, किसी कंडीशन पे डिपेंड करता है, किसी कंटिजेंसी पे डिपेंड करता है कि भाई आग लगेगी तो पैसा मिलेगा, है ना, कंटिजेंट है ना। और आग लग गई, वैसे क्या हुआ, वो क्या बन गया, एग्जिस्टेंट एक्शनेबल क्लेम। अब आप कोर्ट में जाके कंपनी से पैसा निकलवाते हो ना, सेम। तो सारे इंश्योरेंस कहीं ना कहीं कंटिजेंट एक्शनेबल क्लेम्स है। कोई मरने पे डिपेंड कर रहा है, कोई किसी पे डिपेंड कर रहा है, कोई फायर पे, कोई आग पे, कोई किसी पे। पर ये जो एक्सेप्शन है ये कहता है कि मरीन और फायर पॉलिसी का जो इंश्योरेंस है वो नहीं कवर होता अंडर सेक्शन 130। एक्शनेबल क्लेम है पर सेक्शन 130 के अंदर कवर नहीं होता। एक और बात मैं आपको बता देता हूं जो आपके लिए जानना जरूरी है बच्चे, ये जो एक्शनेबल क्लेम का कॉन्सेप्ट है ना, बड़ा ही, अ, टेढ़ा कॉन्सेप्ट है। क्यों? क्योंकि बच्चे एक्शनेबल क्लेम इस शब्द को देखो, एक्शनेबल क्लेम, इसका आशय जो है, इसका जो मतलब है, वो बच्चे जुड़ा हुआ है अनसिक्योर्ड डेट से। ऐसा कहीं लिखा नहीं है पर मैं आपको बता रहा हूं, समझा रहा हूं प्रैक्टिकलिटीज। अनसिक्योर्ड डेट से। अब ये अनसिक्योर्ड डेट क्या होता है, ये भी एक सरदर्दी है आप लोगों के लिए। देखो बच्चे, जितने भी उधार इस दुनिया में पॉसिबल है उनको दो कैटेगरी में बांटा जा सकता है, अनसिक्योर्ड और सिक्योर्ड। जितने भी उधार हैं, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा। सिक्योर्ड डेट्स वो होते हैं जिनको चुकाने के लिए कोई सिक्योरिटी होती है, जैसे मॉर्टगेज। मॉर्टगेज को याद है हम एक्सक्लूड कर रहे थे डेफिनेशन से, क्यों कर रहे थे? क्योंकि मॉर्टगेज में सिक्योरिटी होती है। आपने अगर पैसा चुकाया नहीं तो आपने जो प्रॉपर्टी मॉर्टगेज रखी है उसको मैं बेच दूंगा, पढ़ा है ना हमने, राइट टू सेल, फोरक्लोज कर दूंगा 67, 69, तो वो सिक्योर्ड डेट्स है। ऐसे ही मूवेबल प्रॉपर्टी जो पोजेशन में है उसको एक्सक्लूड कर रहे हैं क्योंकि वो भी सिक्योर्ड है कि मूवेबल प्रॉपर्टी के ऊपर आपका राइट है, पर अगर वो मूवेबल प्रॉपर्टी आप ही के पास है तो आपके, आपकी स्ट्रांग पोजीशन है ना, आप सिक्योर्ड हो ना।
कि आपको वो अधिकार मिल ही जाएगा क्योंकि वो प्रॉपर्टी आपके पास है। जैसा आपके पास अधिकार है गाड़ी चलाने का, अगर वो गाड़ी आपके पास है तो कहीं ना कहीं आप सिक्योर्ड पोजीशन में हो। तो ये जो सिक्योर्ड वाली परिस्थितियाँ होती है ना बच्चे, ये एक्शनेबल क्लेम्स नहीं कहलाती, क्योंकि यहाँ पे इन क्लेम्स का एक्शनेबल होना सेकेंडरी हो जाता है और वो जो सिक्योरिटी है जिसके आधार पर वो डेट लिया गया है वो प्राइमरी हो जाता है। जैसे मॉर्टगेज में हम पहले क्या करते हैं, अपने मॉर्टगेज को सेटिस्फाई करने की कोशिश करते हैं out of the properties that we have. उसके बाद अगर बैलेंस रह जाता है तभी तो कोर्ट जाते हैं। और एक्शनेबल क्लेम क्योंकि ये अनसिक्योर्ड डेट्स के बारे में होता है, अनसिक्योर्ड डेट्स मतलब अनसिक्योर्ड ऐसे डेट्स होते हैं जिसमें उधार तो दिया है पर उधार के बदले कोई सिक्योरिटी नहीं है, हमारे हाथ में कुछ नहीं है उस उधार को चुकाने के लिए। ये है एक प्योर एक्शनेबल क्लेम। मैंने किसी अपने दोस्त को पांच हजार रुपए दे दिए, अब वो दोस्त था, दोस्त के नाम पे दे दिए, मेरे पास बदले में कुछ भी नहीं है उसका। ये मेरा एक्शनेबल क्लेम है। समझ रहे हो? किसी व्यक्ति, किसी बड़ी कंपनी ने मेरे से वादा किया कि क्या कहते हैं, आप मेरे को दो लाख रुपए दे दो, मैं आपको एक साल के लिए अपनी गाड़ी दे दूंगा। कंपनी ने ऐसा प्रॉमिस किया है कि वो ऐसी स्कीम चला रही है कि वो पुरानी गाड़ियां देती है लोगों को। उसने दो लाख भी रुपए ले लिए और गाड़ी भी नहीं है मेरे पास। ये मेरा एक्शनेबल क्लेम है। यही गाड़ी अगर मेरे पास होती तो एक्शनेबल क्लेम नहीं होता, क्योंकि गाड़ी मेरी सिक्योरिटी बन जाती। मेरे से पैसे भी चले गए और गाड़ी भी नहीं मिली है, ये मेरा एक्शनेबल क्लेम है। तो किसी भी परिस्थिति को एक्शनेबल क्लेम बच्चे तभी कहते हैं जब आपके हाथ में कुछ नहीं होता है, केवल एक ही रास्ता होता है, and that is to approach the court of law, that is to take action. वहीं से ये नाम आया है actionable claim, to take action. यहां, यहां पे आपके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। आपको दोस्त नहीं दे रहा पांच हजार रुपए, अगर वो कल को फोन करके कहते नहीं देता क्या कर लेगा, तो मैं क्या करूंगा, एक्शन ही लूंगा, और तो मेरे पास कोई चॉइस नहीं है। So these are the pure action. ऐसा कहीं बच्चे लिखा नहीं है, these are just to make you understand in the right manner. वो डेफिनेशन जब मैं पढ़ा रहा हूँ आपको अटपटी लग रही होगी, सर इसको क्यों एक्सक्लूड कर रहे हैं, इसको क्यों एक्सक्लूड कर रहे हैं। दिस इज द रीजन कि एक्चुअल में एक्शनेबल क्लेम का जो रिश्ता है वो अनसिक्योर्ड डेट से है, सिक्योर्ड डेट से नहीं है। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा सेक्शन 130 कवर होता है। इलस्ट्रेशन को देख लेते हैं। ए जो है, ए ने उधार ले रखा है बी नाम के बंदे से, और बी जो है अपने इस उधार को ट्रांसफर कर देता है सी को। तो बी ट्रांसफरर है, सी ट्रांसफरी है, और ए जो है वो डेटर है। और बी, जो बी है वो डिमांड करता है डेट को ए से, ठीक है, जिसके पास नोटिस नहीं आया है इस बात का कि भाई दोनों के बीच में ट्रांजैक्शन हो गया है, और उसके बदले में जो बी है वो क्या कहते हैं, जो ए है वो बी को पैसा दे भी देता है। तो ये पेमेंट जो है वो वैलिड है और सी इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता। वही वाली सिचुएशन जो मैंने आपको पहले बताई थी ना कि जैसे ट्रांसफर हो चुका है, इस बंदे को बता ही, पता ही नहीं था कि ट्रांसफर हो गया है, अब इसने धोखाधड़ी करके इससे बोल दिया कि भाई ला मेरे पांच हजार रुपए जल्दी दे दे, इसने दे दिए पांच हजार रुपए, ये लेके भाग गया। तो इसमें इसकी कोई गलती नहीं। अब इसको आप जेल नहीं डाल सकते हैं, इसके खिलाफ दोबारा केस फाइल कर सकते हैं कि आप पांच हजार रुपए दो। यही है इलस्ट्रेशन हमारी, ये वाली, और कुछ नहीं है, ठीक है। और दूसरी वाली आप देख लेना दोबारा। अब मुझे सबसे पहले बताओ कि अभी तक जो भी बातें मैंने बताई हैं, वैसे बहुत ज्यादा बातें बता दी मैंने, अभी तक जो भी कुछ बताया है आप सभी को समझ में आया है? सेक्शन 130 क्लियर है, कैसे ट्रांसफर होता है, कंसिडरेशन की जरूरत नहीं है, नोटिस की जरूरत नहीं है, but it has to be in writing, signed, और अगर वो होता है तो सारे राइट्स और रेमेडीज ट्रांसफर हो जाते हैं टू दी ट्रांसफरी। बस इतनी सी बात याद रख लोगे ना। और एक्सेप्शन में वो फायर वाली बात और इंश्योरेंस वाली बात, ठीक है, फायर और मेरीन इंश्योरेंस वाली बात, ठीक है। अब सेक्शन 131 वही नोटिस वाली बात से जुड़ा है, जिसको नोटिस को देना जरूरी नहीं है, पर अगर आप नोटिस को देते हो, अगर आप इस डेटर को, इस बंदे को नोटिस देते हो अपने इस ट्रांजैक्शन का, तो ये जरूरी है कि वो राइटिंग में होना चाहिए। तो वहां पे वो ट्रांसफर भी राइटिंग में होना चाहिए और नोटिस भी राइटिंग में होना चाहिए। मौखिक तौर पर बताना कि भाई हमने ऐसा ट्रांसफर कर लिया है, इतना सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि कल को अगर इसने डील कर दिया, इसने मानो किस, किसी इसी बंदे को पैसे दे दिए, ये कह रहा है कि मुझे तो पता ही नहीं था, अब ये कहने लगेगा नहीं तुझे बताया तो था, तुझे बताया तो था, ऐसे बत, ऐसे बोलने से नहीं होगा। आपको, आपने नोटिस सर्व किया है तो आपको राइटिंग में सर्व करना पड़ेगा। और इतना ही नहीं, ये जो नोटिस सर्व होगा उस पे पहले प्रेफरेंस तो दी जाएगी कि उस पे ट्रांसफरर के साइन होने चाहिए, क्योंकि उसकी जो ओरिजिनल डीलिंग है वो उस ट्रांसफरर के ही साथ थी, तो उस ट्रांसफरर के ही साइन होने चाहिए। पर अगर किसी भी वजह से ट्रांसफरर बदमाशी दे रहा है या साइन करने से मना कर रहा है, तो उस नोटिस पे ट्रांसफरी भी साइन कर सकता है। पर इन दोनों ही सर्कमस्टांसेस में, चाहे ट्रांसफरर साइन करे चाहे ट्रांसफरी साइन करे, ट्रांसफरी का एड्रेस दिया जाना जरूरी है उस नोटिस के अंदर, जिससे ये जो बंदा है उसको अप्रोच कर सके कल को अगर उसे अपना डेट और वो इंटरेस्ट वगैरह सेटिस्फाई करना हो। ठीक है, तो नोटिस सर्व करना जरूरी नहीं है, पर अगर सर्व किया जा रहा है it has to be in writing.
साइंड बाय दी ट्रांसफरर, और अगर नहीं तो signed by the transferee along with the address. Address किसका? ट्रांसफरर का नहीं, ट्रांसफरी का, जो नया मालिक है उस एक्शनेबल क्लेम का, उसका एड्रेस होना चाहिए। दिस इज बच्चे सेक्शन 131। ठीक है, अब सिंपल सिंपल से सेक्शन है। सेक्शन 132, यहाँ पे ट्रांसफरी की लायबिलिटी की बात हुई है। ये देखो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। देखो बच्चे, इन दोनों के बीच में एक रिश्ता था, एक रिश्ता था इन दोनों के बीच में। उस रिश्ते के आधार पर इसने कुछ अधिकारों को जो इसके थे उसको ट्रांसफर कर दिया इस व्यक्ति के पास। ध्यान से सुनना मेरी बातों को। तो ये जो हमारा ट्रांसफरी है, इसके पास जो भी कुछ है एक्शनेबल क्लेम के नाम पर, जो भी कुछ है इस व्यक्ति के खिलाफ, वो इसका खुद का तो है नहीं। उसकी सोर्स क्या है? ये बंदा। तो मैं ये बोल सकता हूं कि ये बंदा कहीं ना कहीं इसके शूज में आके खड़ा हो गया, उसके जूतों में आके खड़ा हो गया है, इसको हटा दिया है, खुद उसके जूतों में आके खड़ा हो गया है। सही बात है ना, क्योंकि उस, इस बंदे ने डायरेक्ट डीलिंग तो इससे कुछ की नहीं है, इनका कोई सीधा सीधा संबंध तो है नहीं, कोई सीधा रिश्ता तो है नहीं, रिश्ता तो इन दोनों का था। तो जब इसने अपनी जगह इसको खड़ा किया तो सब्स्टिट्यूट किया ना, ये हट गया, वो जुड़ गया। और जब भी सब्स्टिट्यूशन होता है तो सब्स्टिट्यूशन एक तरफा तो नहीं हो सकता, सब्स्टिट्यूशन केवल अधिकारों के बारे में तो हो नहीं सकता। सब्स्टिट्यूशन होगा तो वो पूरा होगा। अब किसी दूसरे के जूतों में आके खड़े हो गए तो जूते कंफर्टेबल होंगे तो आपके, और जूते काटेंगे तो आपके, दोनों ही आपको ही झेलने पड़ेंगे। तो नफा हो चाहे नुकसान हो, one, once you substitute for the other person, आपको दोनों झेलना पड़ता है। यही प्रिंसिपल हमारा सेक्शन 132 एस्टेब्लिश करता है। वो कहता है कि एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर होने पर जो ट्रांसफरी है वो उस एक्शनेबल क्लेम के रिगार्डिंग सारे राइट्स और रेमेडीज तो पा लेता है उस ट्रांसफर की वजह से, पर अगर ओरिजिनल ट्रांसफरर की कोई भी लायबिलिटीज रही है टुवर्ड्स द डेटर, इन दोनों के बीच में इसकी कुछ जिम्मेदारियाँ रही हैं इसकी तरफ, तो ये जो ट्रांसफरी है वो उन जिम्मेदारियों से भी बंधा होगा। तो ट्रांसफरर के जूतों में जब वो आगे आके खड़ा होगा तो अपने एक्शनेबल क्लेम के ऊपर राइट्स और रेमेडीज तो रखेगा, पर साथ के साथ वो जो ट्रांसफरर है जिसको हटा के वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, उसकी जो जिम्मेदारियाँ होती थी टुवर्ड्स द डेटर, वो उनसे भी बंधा रहेगा। फॉर एग्जाम्पल, इसने पांच हजार रुपए लिए थे ओरिजिनल ट्रांसफर से, पांच हजार रुपए, तो एक्शनेबल क्लेम हो गया ना पांच हजार का इसके फेवर में। पर मानो इसने एक महीने बाद इससे दो हजार रुपए उधार लिए थे, इसने ट्रांसफरर ने, तो ये क्या है? ये इसका राइट है, समझ रहे हो? इसका राइट है अगेंस्ट दिस पर्सन। तो कल को ये ट्रांसफरी जब ट्रांसफरर की पोजीशन में आएगा तो ये नहीं बोल सकता कि मेरे को तो पूरे पाँच हजार रुपए वापस चाहिए। इस डेटर का ये अधिकार है कि उन पाँच हजार रुपए को चुकाते वक्त उन दो हजार रुपयों को काट ले जो दो हजार रुपए ओरिजिनल ट्रांसफरर की तरफ ड्यू थे, क्योंकि अगर ओरिजिनल ट्रांसफरर ही रहा होता यहाँ पर, इस एक्शनेबल क्लेम को ट्रांसफर नहीं किया गया होता, तो वो ऐसा ही तो करता। तो इन दोनों के बीच की ट्रांजैक्शन का इसके ऊपर क्यों फर्क पड़ना चाहिए, इसके राइट्स क्यों लिमिट होने चाहिए उसकी वजह से? तो जिस पैसे को वो सेट ऑफ कर पाता इस ओरिजिनल ट्रांसफरर के खिलाफ, वो इस ट्रांसफरी के खिलाफ भी कर सकेगा। That is called being bound by both rights as well as liabilities. Rights भी मिलते हैं जब आप सब्स्टिट्यूट करते हो ट्रांसफरर की जगह पे in relation to that actionable claim, but आपकी लायबिलिटीज भी बनती हैं जो ओरिजिनल ट्रांसफरर की थी। पर एक अच्छी बात है, वो अच्छी बात है कि जो लायबिलिटी होगी ट्रांसफरी की वो लिमिटेड होगी उस अमाउंट तक जो वैल्यू है उसके एक्शनेबल क्लेम की, उससे ज्यादा नहीं। ऐसा नहीं हो सकता कि एक्शनेबल क्लेम पाँच हजार रुपए का था जो ट्रांसफर किया गया था, बल्कि इसने दस हजार रुपए उधार ले रखे थे इससे उल्टा, तो यहाँ तो निगेटिव में बैलेंस चल रहा है, उल्टा पाँच हजार रुपए देने थे ट्रांसफरर को, तो आप ट्रांसफर ही से पाँच हजार रुपए नहीं निकल, मतलब दस हजार हो गए ना, पाँच इधर हो गए, तो टोटल पाँच वापस मिलने चाहिए थे इसको ओरिजिनल डेटर को, तो अब इससे पाँच हजार रुपए नहीं निकलवा सकते, उसका जो एक्शनेबल क्लेम है वो तो कैंसिल हो जाएगा पूरा का पूरा पाँच हजार रुपए तक का, पर उससे अपनी जेब से पाँच हजार रुपए आप नहीं निकलवा पाओगे। So the liabilities are limited to the amount of actionable claim. जैसे राइट्स उस हद तक है, वैसे ही लायबिलिटीज भी उस हद तक है, पर उस हद तक रहते रहते liabilities can work against the transferee. यही हमारा बच्चे सेक्शन 132 है, ठीक है। पर हमेशा याद रखना, ये जो भी लायबिलिटीज है जिसका ट्रांसफरी सब्जेक्ट बन रहा है, वो लायबिलिटीज उस दिन होनी चाहिए जिस दिन एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर किया गया था ट्रांसफरर से ट्रांसफरी तक।
मानो जिस दिन एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर हुआ, मानो एक तारीख को हुआ 2021 को, उस तारीख को ट्रांसफरर को पांच हजार रुपए लेने थे डेटर से, पांच हजार रुपए का एक्शनेबल क्लेम था और इसने कोई उधार नहीं ले रखा था इससे, बिल्कुल क्लियर अकाउंट था, एक तरफा मामला था, पांच हजार रुपए देने थे डेटर को इसको, जब एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर किया गया था एक तारीख को। एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर करने के बाद मानो तीन तारीख को ये जाता है इसके पास और दो हजार रुपए उधार ले लेता है, तो फिर इससे बाउंड नहीं है हमारा transfer. So the rights as well as the liabilities दोनों कौन सा दिन निर्धारित करता है? The date of transfer. उसके बाद होने वाली चीजों से ट्रांसफरी बाउंड नहीं होता है, जो भी इन दोनों के बीच में कल को कुछ भी हो फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, ठीक है, on the date of the transfer. तो ट्रांसफर की वजह से जो हमारा सेक्शन 130 के अंदर ट्रांसफर हो रहा है actionable claim, that brings both rights as well as liabilities, but liability is limited to the amount of the actionable claim. ठीक है, ये है बच्चे हमारा सेक्शन 132। जैसे इसका एक एग्जांपल बता देता हूं। ए जो है वो ट्रांसफर करता है सी को एक एक्शनेबल क्लेम जो, अ, उसकी तरफ ड्यू है बी की तरफ से। जो ए है वो, अ, बी से इंडेटेड भी है। अब जो सी जो है हमारा ट्रांसफरी है वो बी के खिलाफ केस, केस फाइल करता है कि भाई उधार चुकाओ, उधार चुकाओ, जो आपने ए से उधार लिया था उस पैसे को चुकाओ। ठीक है, अब इसमें जो बी है वो क्या कर सकता है, बी ने जो ए को उधार दिया था उस अमाउंट को सेट ऑफ कर सकता है। तो कहने का मतलब ये है कि इस एग्जाम्पल में ये हमारा बी है, ये हमारा ए है और ये हमारा सी है। तो सी केस फाइल कर रहा है बी के खिलाफ कि भाई उधार चुकाओ जो आपने ए से लिया था। तो बी कह रहा है कि मैं चुका दूंगा पर उतना पैसा जो ए ने मेरे से लिया था उधार उसको हटा के दूंगा, उसको सेट ऑफ करके दूंगा। So this is the example जो यहां पे निकल के आ रहा है। ठीक है, अब मुझे जल्दी से बताओ सेक्शन 132 क्लियर है सभी लोगों को? चैट बॉक्स में बताओ फटाफट से, are you all clear so far? समझ में आ रहा है? अब बहुत छोटा सा बचा है, मुश्किल से मैं आपके 15-20 मिनट ज्यादा लूंगा, चैप्टर खत्म हो जाएगा। ठीक है, अगला जो सेक्शन है बच्चे वो है सेक्शन 133। ये वारंटी ऑफ सॉल्वेंसी की बात करता है। आपको याद है बच्चे मैंने आपको इंसॉल्वेंसी का कॉन्सेप्ट पढ़ाया था। इंसॉल्वेंसी का कॉन्सेप्ट क्या होता है? किसी व्यक्ति का दिवालिया निकल जाना, एक ऐसी परिस्थिति जहां पे किसी व्यक्ति पे उधार है और वो उस उधार को चुकाने में असक्षमता दिखाता है। ऐसी सिचुएशन में वो कोर्ट को अप्रोच करता है और बोलता है कि भाई मेरे को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर दो।
ये है पूरी प्रक्रिया सॉल्वेंसी और इंसॉल्वेंसी का। अब इस, ये कैसे पिक्चर में आ रही है, एक्शनेबल क्लेम के बारे में कैसे पिक्चर में आ रही है? ये एक प्रिंसिपल एस्टेब्लिश कर रही है। वो प्रिंसिपल ये है कि जब भी कोई ट्रांसफरर, ध्यान से सुनना, जब भी कोई ट्रांसफरर कोई भी एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफरी को ट्रांसफर करता है, वो इंप्लाइडली, ऐसा लिखा हो चाहे ना लिखा हो एग्रीमेंट के अंदर, वो इंप्लाइडली ये गारंटी देता है ट्रांसफरी को कि उस समय पे, ये ध्यान रखना मेरी बात को, उस समय पे जिस समय पे ट्रांसफर हो रहा है उस समय पे जो हमारा डेटर है वो सॉल्वेंट है। सॉल्वेंट है मतलब उधार दे, उधार चुकाने में सक्षम है, इंसॉल्वेंट नहीं हुआ है, इस बात की गारंटी देता है। अगर कभी ऐसा हुआ कि किसी ट्रांसफरर ने डेट को ट्रांसफर किया किसी भी ट्रांसफरी को, और उस समय पर जिस समय ट्रांसफर हो रहा है उस समय पर वो बंदा इंसॉल्वेंट डिक्लेयर किया करा जा चुका है, तो ये जो ट्रांजैक्शन है वो वॉइड हो जाएगा। क्योंकि अगर कोई भी व्यक्ति इंसॉल्वेंट है तो उससे तो पैसा चुकवाया ही नहीं जा सकता, उसने तो असक्षमता दिखा दी। तो कोई भी ट्रांसफरर जब भी किसी भी डेटर के बारे में एक्शनेबल क्लेम को ट्रांसफर करता है, वो इंप्लाइडली ये गारंटी लेता है कि उस समय पर वो सॉल्वेंट है, पर ये गारंटी केवल उस समय की है। अब उससे अगले दिन इंसॉल्वेंट हो जाए उससे कोई लेना देना नहीं है। जिस समय या फिर एक दिन पहले इंसॉल्वेंट था उससे भी कोई लेना देना। द पॉइंट ऑफ ट्रांजैक्शन, अगर एक तारीख को ऐसा हो रहा है, एक तारीख को ट्रांसफर किया जा रहा है एक्शनेबल क्लेम, तो वो एक तारीख को सॉल्वेंट होना चाहिए। ठीक है, दिस इज सेक्शन 133, द गारंटी और दी वारंटी, जो बोलना है आपको बोल लो। और जो सॉल्वेंसी है ना, सॉल्वेंसी भी has to be in relation to the amount जितने का एक्शनेबल क्लेम है। ठीक है, मतलब मानो एक्शनेबल क्लेम है 5 लाख रुपए का, तो ये गारंटी लेता है बंदा कि वो 5 लाख रुपए देने की सक्षमता रखता है। ठीक है, और अगर कल को ऐसा पता चला कि वो इंसॉल्वेंट था तो क्या होगा? मैंने आपको बताया कि कोई भी जो ट्रांसफर होता है एक्शनेबल क्लेम का, वो कंसीडरेशन के साथ भी हो सकता है और बिना कंसीडरेशन के भी हो सकता है। अगर बिना कंसीडरेशन के है तो, तो कोई खासा परेशानी नहीं है, ज्यादा से ज्यादा थोड़ा बहुत डैमेजेस वगैरह पे करना पड़ेगा नाम मात्र का। पर मानो अगर वो कंसीडरेशन के लिए था, मानो जो एक्शनेबल क्लेम था वो था 6 लाख रुपए का, और वो 6 लाख रुपए का एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर किया गया था 5.5 लाख रुपए में, 5.5 लाख रुपए में।
तो अगर ये गारंटी कल को झूठी निकली और वो इंसॉल्वेंट निकला, तो हमारे इस ट्रांसफरर को वो अपनी कंसिडरेशन जो है वो वापस करनी पड़ेगी, साढ़े पांच लाख रुपए वापस करने पड़ेंगे। ऐसा ही होता है बच्चे, अगर छह लाख का एक्शनेबल क्लेम है तो उससे कम वैल्यू पे ही वो ट्रांसफर होगा, ज्यादा वैल्यू पे कौन ही लेगा उसको, क्योंकि मेहनत भी लगती है ना रिकवरी। ऐसा बच्चे पता है क्यों होता है? अब कोई व्यक्ति किसी ने उधार दे दिया, अब वो फंस गया। फंसने की सिचुएशन आती है जब एग्जिस्टिंग होता है आपका एक्शनेबल क्लेम, आपका एग्जिस्टिंग नेचर का एक्शनेबल क्लेम है पर आप उसको रिकवर नहीं कर पा रहे हो, किसी भी वजह से नहीं कर पा रहे, आपके पास टाइम नहीं है, आप इतना एफर्ट नहीं देना चाहते, तो आपका छह लाख का है, आपने साढ़े पांच लाख का किसी और को भेज दिया, जिसमें टाइम है कि वो पैसा निकलवा लेगा। या फिर आपका जो एक्शनेबल क्लेम है वो एक्यूरिंग नेचर का है, अभी आपको पैसे की जरूरत है पर आपको वो जो डेट का पैसा है वो दो साल बाद बनेगा या फिर छह महीने बाद बनेगा, तो आप किसी और को वो एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर कर दोगे छह लाख का साढ़े पांच लाख का, कि भाई छह महीने बाद आप उससे रिकवर कर लेना, आपका भी पचास हजार का फायदा हो जाएगा और मेरी अभी की जरूरत भी पूरी हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरीके के एक्शनेबल क्लेम इस, इस, इस पर्सपेक्टिव से ट्रांसफर होते हैं। तो कोई भी रीजन हो, कुछ भी पर्सपेक्टिव हो, कंसीडरेशन हो या ना हो, डजंट मैटर, जरूरत तो है ही नहीं। सॉल्वेंसी की गारंटी हमेशा इंप्लाइड होती है at the date of transaction. ये हमारा सेक्शन 133 है। अब देखना बच्चे सेक्शन 134, ये बच्चे ये थोड़ा डिस्कशन को डीप में लेके जाएगा, दिमाग को थोड़ा सा अपना हल्का सा आपको खोलना पड़ेगा। देखो, जब मैं कहता हूं कि कोई भी एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर होगा, एक्शनेबल क्लेम ट्रांसफर होगा, तो उस ट्रांसफर का मतलब क्या है? What is the meaning of transfer? Transfer का मतलब तो होता है टू कन्वे। अब जो कन्वे है वो तो प्रॉपर्टी के ऊपर, उस चीज के ऊपर किसी भी अधिकार का हो सकता है, वो एब्सोल्यूट भी हो सकता है, वो लिमिटेड भी हो सकता है, समझिए। तो हम जो ध्यान से सुनना बच्चे, अभी तक आपने इस, इस, इस पर्सपेक्टिव से सोचा नहीं होगा। जब मैं कह रहा हूं कि हम एक्शनेबल क्लेम को ट्रांसफर कर रहे हैं एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे, तो क्या जरूरी है कि मैं कह रहा हूं कि एक्शनेबल क्लेम को बेच रहे हैं? क्या सेल करना is the only possible way of transferring? Sale करना मतलब, sale is not the right word, मतलब ट्रांसफरिंग दी ओनरशिप, मालिकाना हक देना इज द ओनली वे।
ट्रांसफर करने के लिए नहीं ना। ओनरशिप में तो बंडल ऑफ राइट्स होते हैं, उन बंडल ऑफ राइट्स में से मैं कुछ राइट्स को देके भी तो कर सकता हूं ना ट्रांसफर। जब हम किसी प्रॉपर्टी को मॉर्टगेज करते हैं तो हम किसी को मालिक बनाते हैं नहीं, क्या करते हैं, उसको एंजॉय करने का राइट देते हैं उस प्रॉपर्टी को, वो भी कुछ ही सर्कमस्टांसेस में, सब में नहीं, पर कहलाता वो फिर भी ट्रांसफर है, है तो वो ट्रांसफर प्रॉपर्टी एक्ट के अंदर ही ना। लीज के टाइम पे भी ऐसा ही करते हैं, टेम्परेरीली करते हैं, पर कहलाता वो भी ट्रांसफर है, मालिक तो नहीं बना रहे किसी को। तो सेम फंडा तो यहाँ पे भी लगेगा ना एक्शनेबल क्लेम के अंदर। जो हमारा ट्रांसफर शब्द है, it can be transfer of ownership of the actionable claim, और ऐसा भी हो सकता है कि ये सिंपल मॉर्टगेज हो, एक्शनेबल क्लेम को भी तो मॉर्टगेज पे रखा जा सकता है और वो भी तो ट्रांसफर होगा। फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास एक्शनेबल क्लेम है किसी व्यक्ति के खिलाफ, मानो पांच लाख रुपए का, पांच लाख रुपए का मेरे पास एक्शनेबल क्लेम है किसी व्यक्ति के खिलाफ, और मानो ये एक्शनेबल क्लेम एक्यूरिंग नेचर का है, अभी नहीं है, छह महीने बाद पूरा होगा, पर मेरे को पैसे की जरूरत अभी है। तो पहले तो मैंने एग्जाम्पल दिया कि मैं अपना ये पांच लाख का जो है, अ, उस पे ओनरशिप ही किसी और को दे दे रहा हूं, ऐसा भी कर सकता हूं, पर मैं चाहता हूं कि मैं ना दूं किसी को ओनरशिप। मैं ऐसा भी तो कर सकता हूं कि अपने इस पांच लाख के एक्शनेबल क्लेम को किसी दूसरे व्यक्ति पे मॉर्टगेज पे रख दूं, उसको एज ए मॉर्टगेज दे दूं और इसके बदले उससे उधार ले लूं। मानो उस, इस मॉर्टगेज के बदले उससे तीन लाख रुपए उधार ले लिए। जो मॉर्टगेज प्रॉपर्टी होती है उसकी, उससे तो कम वैल्यू का ही उधार मिलता है ना, तीन लाख का उधार ले लिया, ये पांच लाख का एक्शनेबल क्लेम मॉर्टगेज पे रख दिया और तीन लाख हार्ड कैश उधार ले लिया। तो ये भी तो ट्रांसफर है, ये भी तो ट्रांसफर ही है। मच लाइक दिस जो हम कर रहे थे कि मैंने अपना एक्शनेबल क्लेम पांच लाख का साढ़े चार लाख का बेच दिया, समथिंग लाइक दैट ओनली। तो ये वाली जो परिस्थिति है ना, जहां पर हम अपने एक्शनेबल क्लेम को मॉर्टगेज पे रखते हैं, that is covered under section 134। तो जब भी कोई डेट मॉर्टगेज पे रखा जाता है एक दूसरे डेट को सिक्योर, क्योंकि मॉर्टगेज में भी तो आप उधार ही लेते हो, दूसरे डेट को सिक्योर करने के लिए, तो ऐसी परिस्थिति में अगर जो पैसा है, मानो यह पांच लाख का एक्शनेबल क्लेम था, उसको मैंने मॉर्टगेज पर रख दिया था इस व्यक्ति के पास और बदले में तीन लाख रुपए ले लिए थे, अब जैसे ही ये पाँच लाख रुपए मिलेंगे, अब जब तक मॉर्टगेज चल रही है बच्चे, जब तक मॉर्टगेज चल रही है तब तक तो जो हमारा मॉर्टगेजी है वो ट्रांसफर ही है और उसके पास है राइट्स और रेमेडीज सारे, और आमतौर पर मेरे पास रहेंगे जो मैं मॉर्टगेजर हूँ। जब भी ये पाँच लाख रुपए मिलेंगे लोन के, ये जो एक्शनेबल क्लेम जिसके बारे में है, तो उसको कैसे इस्तेमाल किया जाएगा उसके बारे में बात करता है सेक्शन 134। ये कहता है कि एक्शनेबल क्लेम का जब डेट सेटिस्फाई होगा तो सबसे पहले तो उसको हम उससे आने वाला जो पैसा है उससे सेटिस्फाई करेंगे, वो जो खर्चा हमारा हुआ होगा उसको रिकवर करने में, उस एक्शनेबल क्लेम के पैसे को रिकवर करने में। ऐसा भी होता है बच्चे, कई बार आसानी से बंदा पैसा नहीं देता, कोर्ट जाना पड़ता है, तो खर्चा होता है, वकील होता है, ये होता है, वो होता है। तो सबसे पहले तो जो भी एक्सपेंसेस हुए उसको रिकवर करने में, वो सेटिस जिसने भी किए होंगे, मॉर्टगेजी ने किए होंगे, मॉर्टगेजर ने किए होंगे, उसको दिया जाएगा सबसे पहले। दूसरे नंबर पर जो पैसा मिला है उससे सेटिस्फाई किया जाएगा वो लोन, जो उसके आधार पर लोन लिया गया था। तो मानो पाँच लाख रुपए मिले, पचास हजार रुपए तो रिकवरी में चले गए, ठीक है, तो रिकवरी पे पैसा खर्च हुआ था उसमें चले गए। तीन लाख का लोन, अब तीन लाख का लोन प्लस मान लो इंटरेस्ट वगैरह लगा के साढ़े तीन लाख। दूसरे नंबर पर साढ़े तीन लाख का जो लोन है जो उस, उस आ, के आधार पर लिया गया था, उस एक्शनेबल क्लेम के आधार पर, उसको सेटिस्फाई करेंगे साढ़े तीन लाख। तो साढ़े तीन लाख और पचास, चार लाख रुपए खत्म हो गए। अब बचे कितने? एक लाख। और ये एक लाख किस पे जाएगा? मॉर्टगेजर पे, जो हमारा ओरिजिनल ट्रांसफरर है उस पे, क्योंकि ओरिजिनली तो एक्शनेबल क्लेम उसी का था और उसने ओनरशिप तो दी नहीं थी, उसने तो केवल गिरवी रखा था इस लोन अमाउंट के लिए। जैसे ये लोन अमाउंट सेटिस्फाई होगा, मॉर्टगेजी का काम खत्म, और जो पैसा बचेगा वो उसी को मिल जाएगा, मॉर्टगेजर को, मतलब ट्रांसफरर को। तो पहले रिकवरी में, दूसरा उस लोन अमाउंट के सेटिस्फेक्शन में, और जो भी रेसिड्यू है वो जाता है ट्रांसफरर के पास। ये है हमारा सेक्शन 134 जो बताता है कि मॉर्टगेज की परिस्थिति में अगर कोई भी एक्शनेबल क्लेम सेटिस्फाई होता है तो in what chronology that money is utilised. ये सेक्शन 134 का पर्पस है, ठीक है, ये सेक्शन 134 है। अब मुझे जल्दी से बता दो, क्या बच्चे सेक्शन 133 और 134 में कोई परेशानी तो नहीं है? सबको क्लियर है? जल्दी से बता देंगे बच्चे चैट बॉक्स में फटाफट से। We, we have like three sections left और छोटे-छोटे से सेक्शंस हैं, जल्दी बता दो क्विकली। समझ में आया है? मॉर्टगेज वाली बात समझ में आई है?
इसको एक बार दोबारा सुन लेना अगर थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड फील हो, ठीक है। एक बार मैं रिवाइज करा दूंगा आपको आखिरी में, परेशान मत हो। आप देखो 135, आपको याद है सेक्शन 130 के अंदर मैंने आपको एक एक्सेप्शन पढ़ाया था जिसमें बोला था कि 130 के लिए, 130 के अंदर जो ट्रांसफर के रूल है वो अप्लाई नहीं होते मैरीन और फायर इंश्योरेंस के केस में। तो उसी एक्सेप्शन का एक एक्सेप्शन है सेक्शन 135, पर ये केवल फायर इंश्योरेंस के बारे में है, फायर इंश्योरेंस के बारे में है। ये कहता है कि अगर कोई भी प्रॉपर्टी है जिसके ऊपर फायर इंश्योरेंस चल रहा है, कोई भी प्रॉपर्टी है जिसके ऊपर फायर इंश्योरेंस चल रहा है, अगर इस प्रॉपर्टी को ट्रांसफर किया जाता है एक, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे, मतलब ये प्रॉपर्टी को बेच दिया एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पे, तो इस प्रॉपर्टी के ऊपर जो फायर इंश्योरेंस था वो भी ऑटोमेटिकली ट्रांसफर हो जाता है उस नए मालिक के फेवर में। इसके लिए आपको एक सिंपल सा एंडोर्समेंट करना पड़ेगा, मतलब लिख के देना पड़ेगा, हस्ताक्षर करना पड़ेगा, या कोई भी आम सी राइटिंग कर दो, इतना काफी है, उससे ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब है the rule is that the fire insurance follows the property. तो जैसे जैसे प्रॉपर्टी हाथ बदलती है वैसे ही वैसे उस फायर इंश्योरेंस का जो बेनिफिशियरी है वो भी बदलता रहता है, और उसको बदलने के लिए you don't need to comply with the requirements of section 130। वही सारी बातें कि नोटिस हो या ना हो, कंसिडरेशन हो या ना हो, it has to be in writing, signed होना चाहिए। वैसे तो 130 में भी कोई बहुत ज्यादा पहाड़ रिक्वायरमेंट्स नहीं है, बस इट इज जस्ट कि उस जो भी छोटी मोटी भी रिक्वायरमेंट है उनको भी हटाने की कोशिश की गई है, स्पेसिफिकली फायर इंश्योरेंस वाली सिचुएशन। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि बच्चे कई बार कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं कि प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो गई बट उसकी इंश्योरेंस पॉलिसी ट्रांसफर नहीं हो पाई, अब कल को उसमें आग लग गई तो we don't know who the beneficiary of that insurance is. Obviously logic कहता है कि जिस प्रो-, जो उस प्रॉपर्टी का मालिक है उस समय पे उसको पैसा मिलना चाहिए, क्योंकि लॉस तो उसका ही हुआ है, बट कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं अगर कोई कमी रह गई किसी भी बात में। To ease out that process only ये स्पेसिफिकली सेक्शन 135 बनाया गया है कि आपको फायर इंश्योरेंस पॉलिसी को ट्रांसफर करने के लिए you don't need to do anything, simple endorsement, a simple writing on a piece of paper और on the back of that insurance policy only, इतना काफी है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं।
कुछ भी लीगल कंप्लायंस करने की जरूरत नहीं है। तो एक बात बस याद रखो, fire insurance policy follows the property. ये बाकी के इंश्योरेंस के बारे में नहीं है बच्चे। जो बाकी के इंश्योरेंस हैं किसी भी प्रॉपर्टी के ऊपर, they do not automatically follow because they are the category of actionable claims. तो आपको 130 की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना पड़ता है। It is just the marine और फायर वाला जहां पे आपको अप्लाई नहीं करना पड़ेगा वो सारी कंडीशंस। और 135 में बता दिया कि सिंपल राइटिंग और एंडोर्समेंट काफी। मरीन का दोबारा जिक्र नहीं किया गया है, पर इंप्लाइडली यही बात है, क्योंकि 130 की रिक्वायरमेंट सेटिस्फाई नहीं करने की जरूरत है, तो ऑटोमेटिकली वहां पे भी यही पॉलिसी लगती है that the insurance follows the property. ठीक है, ये सिंपल बेसिक सब प्रिंसिपल है। ठीक है, इंश्योरेंस को हम एक्शनेबल क्लेम क्यों कह रहे हैं, ये भी आपके दिमाग में सवाल आ सकता है। अब आप देखो, जब आप इंश्योरेंस लेते हो किसी भी, अ, चीज का, किसी भी, अ, उसका, अ, for example if I take, take the insurance of my house, मैं इस अपने घर पे इंश्योरेंस कराऊं, फॉर एग्जांपल फायर का इंश्योरेंस कराऊं, तो क्या है, it, it is dependent on the condition, contingency कि फायर लगनी चाहिए। बट बच्चे जैसे ही फायर लगा मेरे घर में, मेरा घर तो खत्म, मेरे हाथ में क्या है, nothing. What do I have against the insurance company कि वो मेरा पैसा देगा ही देगा। मैं उनको कैसे फोर्स कर सकता हूं? अगर इंश्योरेंस कंपनी बोल दे कि मैं आपका पैसा नहीं दे रही, मैं क्या करूं? मेरे पास क्या है? जो प्रॉपर्टी थी वो भी मेरी थी और वो भी जल के भस्म हो गई। इंश्योरेंस कंपनी वालों को तो कुछ भी नहीं है मेरे पास, तो आई हैव नो सिक्योरिटी। एक तरीके से तो मेरा अनसिक्योर्ड डेप्ट ही है ना। क्या करना पड़ेगा मेरे को? एक्शन लेना पड़ेगा। That is the only point जो मैं कर सकता हूँ, ओनली एक्शन, ओनली चीज जो मैं कर सकता हूँ। दैट इज द रीजन कि इंश्योरेंस भी एक फॉर्म ऑफ एक्शनेबल क्लेम ही है, because there are no alternatives, no securities, right? तो उस आधार पर माना जाता है। ठीक है, ये हो गया आपका 135। अब देखो आपके लिए मजेदार वाली चीज 136। 136 के अंदर कुछ लोगों को एक्सप्लिसिटली प्रोहिबिट किया गया है एक्शनेबल क्लेम्स के साथ डील करने से। और वो कौन-कौन लोग हैं जिनको प्रोहिबिट किया गया, आपको दुख भी हो सकता है। जज साहब, कोई भी जज किसी भी तरीके से किसी भी एक्शनेबल क्लेम का बेनिफिशियरी नहीं बन सकता। कोई भी लीगल प्रैक्टिशनर, वकील साहब या कोई भी कोर्ट से जुड़ा हुआ ऑफिसर।
ना ही किसी एक्शनेबल क्लेम को खरीद सकता है, ना ही उसमें कोई हिस्सेदारी रख सकता है, ना ही कोई भी शेयर रख सकता है, किसी भी तरीके का इंटरेस्ट क्लेम कर सकता है। और इतना ही नहीं, सेक्शन 136 निर्देश देता है हर एक कोर्ट को कि कोई भी कोर्ट किसी भी ऐसे व्यक्ति के एक्शनेबल क्लेम को एनफोर्स भी नहीं करेगा। तो अगर करवा भी लिया अपने फेवर में, उसका कोई फायदा नहीं है, कोर्ट एनफोर्स नहीं करेगा। क्यों एक्सक्लूड किया गया है जज को, लीगल प्रैक्टिशनर को, ऑफिसर को? पहले क्या होता था बच्चे, बहुत खराब ट्रेंड। अब अनसिक्योर्ड डेट है, आदमी की पहले से ही डर के मारे हालत खराब होती है कि मेरा पैसा मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा, और खासकर जब दूसरा बंदा बदमाशी दे रहा हो तो उसकी और हिम्मत टूट जाती है। अब जैसे मेरा दोस्त था, मेरे से पचास लाख रुपए ले गया, वो मना कर रहा है, तो मैं क्या करूँगा, मेरी तो जबान सूखी जा रही है। अब क्या करते थे वकील वगैरह लोग या बाकी ये जो लिखे हुए हैं, what they used to do, they used to ask for a share कि हम आपका पैसा दिलवा देंगे पर आपका पैसे में 25% ले लेंगे, 50% ले लेंगे, 75% ले लेंगे। आज भी ऐसा कभी कभार आप ऐसा होते हुए देख सकते हो, सुन सकते हो। वहाँ पे बंदा इतना डरा हुआ होता था, उसके पास कोई बैकअप नहीं होता था, तो उसे कहीं ना कहीं दबाव में आके इस पे एग्री ही करना पड़ता था। और ये इतना खराब ट्रेंड बन गया कि कई लोगों का सही का पैसा, आदमी सोचता था कि कुछ तो मिले, कुछ ना से बढ़िया कुछ तो मिले, तो वो एग्री कर जाता था। तो दिस वाज द मिसयूज जो हो रहा था लीगल प्रोसेस का, ठीक है। तो officer of the court, legal practitioner, but जज को इंक्लूड करना इज अ बिग स्टेप, मैं एक्सेप्ट करता हूँ इस बात को, पर प्रोबेबिलिटी तो बनी रहती है कि हो सकता है, ऐसा भी बिल्कुल हो सकता है कि जज साहब की इन्वॉल्वमेंट हो जाए। दैट इज द रीजन कि इन लोगों को एक्सप्लिसिटली निकाल दिया गया है कि किसी भी एक्शनेबल क्लेम के ना ही ये मालिक बन सकते हैं, ना ही किसी तरीके की हिस्सेदारी रख सकते हैं, ना ही कोई इंटरेस्ट होल्ड कर सकते हैं। और अगर ये करते भी हैं तो कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास अधिकार नहीं है कि वो उसको एनफोर्स करे। पर सवाल ये है कि क्या ये होना रुक गया है? नहीं रुका है, क्योंकि अब यही काम इन वकील साहब के, इन ऑफिसर के, इन जज साहब के नाम पर नहीं, उनके किसी दूर के रिश्तेदार या किसी थर्ड पर्सन के नाम पे होता है, पर होता ही आज भी है। ठीक है, this is section 136। Now moving on to the very last section. इसके बाद we are done with TPA and we are very happy about it कि हमने अपना फोर्थ सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिया, one of the most crucial subject. ठीक है, देखते हैं 137। 137 बच्चे बड़ा इजी है, ये निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट को एक्सक्लूड करता है। बच्चे ये कानून आपको मैं पढ़ाऊँगा जब हम माइनर एक्ट पढ़ेंगे, वो है निगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट्स।
नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, इसमें चेक की बात करते हैं, प्रोमिसरी नोट्स की बात करते हैं, बिल ऑफ एक्सचेंज की बात करते हैं। वो मैं आपको समझाऊँगा उन सब का मतलब क्या है। आप बस इतना सा समझ लीजिए कि जो भी हमने पढ़ा इस चैप्टर के अंदर अबाउट एक्शनेबल क्लेम्स, उसमें से कुछ भी लागू नहीं होता इन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स में। क्यों? क्योंकि इनके बारे में अलग कानून है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स टीपीए के हिसाब से नहीं चलते हैं, टीपीए के हिसाब से एक्शनेबल क्लेम्स चलते हैं। ये वाला चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं, the last chapter. Negotiable instrument के लिए जैसा मैंने आपको बताया एनआई एक्ट एग्जिस्ट करता है और उसमें जो रूल्स और रेगुलेशंस है about the transfer and everything वो उसी के हिसाब से चलता है। So there is a complete exclusion of exclusion of all the negotiable instruments जो एग्जिस्टेंस में है या होंगे। सिंपल सी बात है। उसके साथ साथ मर्केंटाइल डॉक्यूमेंट एक एक्सप्रेशन है जिसको यूज किया गया है, उसको डिफाइन भी किया गया है, इसको भी एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन से बाहर रखा गया है। मर्केंटाइल डॉक्यूमेंट का मतलब क्या होता है? मर्केंटाइल डॉक्यूमेंट कोई भी एक ऐसा डॉक्यूमेंट हो सकता है जो किसी भी सामान पर किसी व्यक्ति का अधिकार दिखाए, जैसे bill of landing, dock warrant. जैसे आपने, आप बंदरगाह पर गए, आपने शिप पे सामान चढ़वाया तो आपको एक रसीद मिली आपके नाम से कि आपने ये सामान चढ़वाया। This is not actionable claim. आपने रेलवे में सामान रखवाया, आपको रेलवे रिसीट मिली, this is not actionable claim. तो इसको एक्सप्लिसिटली एक्सक्लूड किया गया है। किसको? मर्केंटाइल डॉक्यूमेंट को। बस आपको इतना समझना है। तो under section 137 all the negotiable instruments, और नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स में सब आ जाते हैं बच्चे, स्टॉक्स, शेयर्स, डिबेंचर्स, ये कंपनी लॉ के अंदर हम लोग पढ़ते हैं। कंपनी के जो शेयर्स होते हैं, डिबेंचर्स होते हैं, वैसे कंपनी के लेक्चर्स मैंने डाल रखे हैं एप्लीकेशन पे, आप देख सकते हो, वहाँ पे मैंने डिफाइन किया है इन तीनों शब्दों को। इनको निगोशिएबल क्यों माना जाता है? क्योंकि ये हैंड चेंज करते हैं from one person to another, वो एक्शनेबल क्लेम भी करते हैं, but there is a wide difference between these two things. Actionable claim एक बहुत ही लिमिटेड, अ, परव्यू है एक्शनेबल क्लेम का। डेट और बेनिफिशियल इंटरेस्ट, डेट में भी अनसिक्योर्ड डेट तो बहुत ही पेकुलियर है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स का जो एरिया है ना बच्चे, वो बहुत ब्रॉड है, and that is the reason कि हमको उसके बारे में अलग कानून बनाना पड़ा। तो ये जो चेक वगैरह है, बिल ऑफ एक्सचेंज है, ये सब एनआई एक्ट में कवर हो जाते हैं, और ये स्टॉक शेयर्स और डिबेंचर्स ये सब कंपनी एक्ट के अंदर खत-, कवर हो जाते हैं। टीपीए के अंदर नहीं, टीपीए के अंदर आता है actionable claims. So this is how you understand this scenario. ये हमारा 137 है, ठीक है।
बस। So with this we are officially, we are officially done with our Transfer of Property Act. उम्मीद है कि जो भी लेक्चर्स हमने लिए ओवर टाइम 33 लेक्चर्स हमने कंडक्ट किए, आपको समझ में आए, आपकी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। उम्मीद है कि आप इसको आगे भी सीरियसली लोगे, चीजों को रिवाइज करते रहोगे, सेक्शन को एक बार देखोगे शुरू से लेकर आखिरी तक। मैं चाहूँगा कि एक बार बच्चे 20-20 का सेट बना के, 30-30 का सेट बना के एक एक सेक्शन को जरूर रिवाइज करें, जिससे आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो पक्की हो। क्योंकि कल को हमको एग्जाम में जाना है तो कोई स्कोप नहीं छोड़ना है कि हम ये भूल गए या फिर ये क्या था। You need to be very very firm about these things. और अगर कल को कोई भी दिक्कत आए, किसी भी चीज को समझने में परेशानी आए, तो आप बिल्कुल खुल के मेरे से कांटेक्ट भी कर सकते हैं। संडे को हम लोग मिलते ही हैं, वहाँ पे अपने सवाल रख सकते हैं। बट शर्त यही है कि in the end you must be as clear about the TPA as ready for the exam. कि कल को अगर एग्जाम आ जाए, I am ready to go and appear for it. ऐसी पोजीशन में अपने आप को रखना है एट ऑल टाइम्स, ठीक है। अब मेरे को फाइनली द लास्ट टाइम एक बार बता दूँ, टीपीए के अंदर जो भी कुछ हमने आज पढ़ा है, are we all clear about it? कहीं पे कोई डाउट नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है? फटाफट से बताएँगे बच्चे चैट बॉक्स के अंदर। Are we all good? एक बार रिवाइज जरूर करिएगा बच्चे, मेरी, मेरी इस सजेशन को जरूर मानिएगा कि रिवीजन इज द की। समझ गए हो, वेरी वेल, मेहनत की है, बहुत अच्छी बात है, बट रिवाइज करना उतना ही जरूरी है जितना किसी चीज को सीखना। बार बार ओवर टाइम उसको रिवाइज करते रहिए, ठीक है। चलिए आज के लिए बच्चे इतना ही। थैंक यू सो मच इतने लंबे समय तक मेरे साथ बने रहने के लिए। आप सभी लोगों को मैं कल मिलूँगा। कल लोग हमारा आईपीसी का सेशन होगा। आईपीसी के अंदर कुछ क्रूशियल सेक्शंस हम लोग कवर करने वाले हैं, तो be on time. I will see you tomorrow. Thank you so much, bye bye, good night.